मद्धिप्रदेश की आईफा वाली कमलनाथ सरकार फिर एक हजार करोड रुपए का कर्ज लेगी कमलनाथ सरकार अब तक 19,600 करोड रुपए का कर्ज ले चुकी है मद्धिप्रदेश की उपर 2,000,000 करोड से ज्यादा का कर्ज है मुख्यमंतरी कमलनाथ की सारी कलाकारी भी मध्यप्रदेश के वित्य प्रबंदन को ठीक नहीं कर सकी है वित्य संकट के दौर से गुजर रही प्रदेश सरकार एक बार फिर बाजार से एक हसार करोड रुपए का कर्ज ले रही है यह राशी विकास परियोजना और वित्य गतिविधियों में लगाई जाएगी इसके पहले भी साल भर में 19,600 करोड रुपए का कर्द लिया जा चुका है इसे मिला कर प्रदेश के उपर कर्द लगभग 2,000,000 करोड रुपए का होच चुका है मध़् प्रदेश में कमलनाथ के मुख्मंतरी बनने के बाद कहा जा रहा था कि मखःप्रदेश की माली हालत सुधर जाएगी लेकिन 17 साल बीटने के बाद MP के वित्य हाला जस्के तस बने हुए है और कमलनाथ का जादू भी फेर होता दिख रहा है मुख्यबंतरी कमलनात की करीबी सूत्रों का कहना है कि केंद्रिय करो में 14,233 करोण रुपे की कटोती होने के बाद सरकार का वित्य प्रवंदन गड़बडा गया है मदप्रदेश में लगबग 15,000,000 खरमचारियों और पेंचनर्स का महगाई भत्ता और राहत 5 फीसिती बढ़ाने का फैसला भी तक नहीं हो पाया है दंडाशी नहीं होने से बिवागों के बजट में बड़ी कटोती भी करना पड़ी है इतना ही नहीं कई खर्चों पर वित्य बिवाग ने रोक लगा दी है ऐसी सूरत में करज लेने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नजर ही नहीं आ रहा इसलिए भारते रिजर्व बैंक के माध्यम से बाजार से दफ साल के लिए करज लिया जा रहा है वित्य बिवाग के अधिकारियों का कहना है कि राजकोश ये उत्तर दाइत्व और बजट प्रबंधन अधिनियम में तैसीमा के डाइरे में रहते हुए करज ले रहे हैं जोपड़ी से मेहलों तक ठेलों से मेलों तक पकदंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूटनीती तक दखन न्यूद आपके हद्ट आप देख रहे हैं दखल न्यूद कि नगीत की स्वध लेहरियों से ग्राशभी तांस्कृत एक ताने बाने ता चंबलans दंद्र से औरा राज्डील दूसले की गतने कि! दखन नियूद आप क्या है?